Hey everybody, welcome to Study Glows. मेरा नाम है दीपक यादव। देखेंगे 7 मई 2021 यानी आज की तारीख के Daily Newspaper Analysis को। इस वीडियो में हम लोग अलग-अलग न्यूज़पेपर से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स का डिस्कशन करेंगे। सो गाइस बढ़ते हैं आगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज और बता दूं कि ये जो वीडियो है लगभग एक महीने बाद ये अपलोड हो रहा है, तो इसको मैं कंटिन्यू नहीं कर पाया था कुछ हेल्थ इश्यूज की वजह से। नाउ आज से ये वीडियो आपको रेगुलर मिलने वाला है। तो करना क्या है, फटाफट अपनी पेन और कॉपी लेकर बैठो और जितने भी मैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल डिस्कस करूंगा, जहां पर भी आप अपने करंट अफेयर के नोट्स बना रहे हो वहां पर इनको नोट डाउन करते रहना। तो एक बार नजर मार लेते हैं कौन-कौन से आर्टिकल्स का डिस्कशन करना है हम लोग को इस वीडियो में। पहले आर्टिकल में बात करी गई है PMGKAY के बारे में। ये क्या है? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। ये योजना न्यूज के अंदर क्यों है, ये क्या योजना है, इससे किसको बेनिफिट मिलेगा, क्या बेनिफिट मिलेगा, ये सब कुछ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल होने वाला है। सेकंड आर्टिकल में हम बात करेंगे इंडिया और यूके के बीच में हुआ है एक वर्चुअल समिट, तो डिस्कस करेंगे दोनों कंट्रीज ने मिलकर किन किन चीजों के ऊपर साथ में मिलकर काम करने के लिए डिसाइड किया है। साथ ही साथ मैं बताऊंगा ये वर्चुअल समिट क्या होता है, बहुत ज्यादा न्यूज के अंदर रहता है तो आपको मालूम होना चाहिए। थर्ड आर्टिकल में हम बात करेंगे एशियाटिक लायन के बारे में, तो ये लायन न्यूज के अंदर क्यों है, साथ ही साथ इस लायन से रिलेटेड एक लैब है वो बहुत ज्यादा चर्चा में है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसके बारे में भी हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। उसके बाद बात करेंगे 5G technology को लेकर। डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने बोला है टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर से, मतलब जो एयरटेल है, जियो है, इन लोगों से बोला गया कि आप लोग 5G technology के जो ट्रायल्स हैं उनको कंडक्ट करो। तो डिस्कस करेंगे इस ओवरऑल आर्टिकल को, ये भी अगेन इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके बाद देखो एक योगा मैट बनाई गई है, जो मैट होती है ना चारपाई, तो योगा करने के लिए एक मैट बनाई गई है, वो एक प्लांट से बनाई गई है, तो डिस्कस करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो छह लड़कियों ने मिलकर इसको बनाया है, तो अच्छे से मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूं। उसके बाद एक और again really very important article, विनकोव 19। तो जो कोविड 19 है, कोविड 19 के लिए पहला स्पेसिफिक ड्रग को डेवलप किया जा रहा है जिसका नाम है विनकोव 19। तो डिस्कस करेंगे क्या है ये एक्चुअली में और इसके अंदर जो एंटीबॉडीज हैं वो कौन से जानवर से ली गई हैं। उसके बाद हम बात करने वाले हैं प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, जिसको पीएलआई स्कीम बोला जाता है। तो IT hardwares के लिए इस पीएलआई स्कीम को लॉन्च किया गया है, तो मैं आपको बताऊंगा ये स्कीम क्या होती है, हमारे इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। उसके बाद यहाँ पर इससे क्या-क्या बेनिफिट मिलेगा हमारी कंट्री को। उसके बाद यहाँ पे बात करेंगे हम लोग, सॉरी यहाँ पे यूके लिख गया, इसको होना चाहिए था यूसीओ, यूको मतलब यूज्ड कुकिंग ऑयल। तो यूज्ड कुकिंग ऑयल के ऊपर बेस्ड बायोडीजल को सप्लाई करने की बात करी गई है जो हमारी ऑयल कंपनीज हैं उनके द्वारा। तो ये बायोडीजल क्या होता है हम डिस्क्राइब करेंगे, साथ ही साथ हम बात करने वाले हैं इस यूज्ड कुकिंग ऑयल से क्या फायदा होगा और इससे हम लोग कितनी अच्छी तरीके से वर्क कर सकते हैं। ओके।
नाउ देखो, आगे बढ़ने से पहले सभी लोगों के लिए एक क्वेश्चन है जिसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में सभी लोगों को करना है। एटलीस्ट सभी लोग इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, क्योंकि जो ये डेली बेसिस पे मैं क्वेश्चन लाऊंगा ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डायरेक्टली इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। नाउ क्वेश्चन क्या है, which of the following days is celebrated every year on May 6? 6 मई को कौन से दिन को सेलिब्रेट किया जाता है, कौन सा दिवस मनाया जाता है? वर्ल्ड रेबीज डे या फिर इंटरनेशनल फूड डे या फिर इंटरनेशनल नो डाइट डे या फिर वर्ल्ड न्यूट्रिशन डे। तो क्वेश्चन अच्छा है, नीचे कमेंट सेक्शन में सभी लोग ट्राई करना इसका आंसर करने का। नाउ अभी तक आपने Study Glows को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करो और बेल आइकन प्रेस करो ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ। यह है मेरी Instagram आईडी Deepak Yadav Education, जाकर आप लोग सिंपली वहां पर टाइप करके मुझसे जुड़ सकते हो और अपनी प्रॉब्लम्स जो भी हैं पूछ सकते हो। नाउ आते हैं आर्टिकल नंबर 1 की तरफ। अब बात करेंगे हम लोग प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के बारे में। तो हुआ क्या है, जो हमारी फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है, इन्होंने डिसाइड किया कि जो ये योजना है इसको जल्द से जल्द लागू किया जाए और साथ ही साथ जो कोविड नाइनटीन से रिलेटेड आज के टाइम पर देखोगे बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, गरीब लोग हैं, उन सबको क्या किया जाएगा, इस योजना के तहत 5 किलो गेहूं चावल प्रोवाइड किया जाएगा ताकि वो लोग कुछ खाने का इंतजाम कर सकें फ्री ऑफ कॉस्ट। ओके, तो ये सब कुछ हम लोग बात करने वाले हैं इस आर्टिकल में। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये आर्टिकल बिजनेस स्टैंडर्ड न्यूज़पेपर से लिया गया है। 28 states union territories start lifting grains for free distribution under PMGKAY। तो फ्री डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट हो चुका है इस योजना के अंडर। नाउ डिस्कस करेंगे योजना क्या है। सबसे पहले तो आप देख पाओगे जो department of food and public distribution है, इसने स्टार्ट कर दिया कि जो ये पीएमजीकेवाई है इसको इंप्लीमेंट करना, इसको लागू करना। ये क्या है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। दोबारा से मैं इसके बारे में बता देता हूं। तो ये जो योजना है ये लगभग 2 महीने के लिए लागू की जाएगी, मई और जून 2021 के लिए जो आने वाले टाइम है हमारा। इसमें आज के टाइम पर देख पाओगे कोविड नाइनटीन से जो भी गरीब लोग हैं, नीडी लोग हैं, जिनको जरूरत है, उन सबको यहाँ पे हेल्प दी जाएगी एक तरीके से। और जो ये पूरा का पूरा खर्चा है ये कौन उठाएगा, ये हमारी भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पूरा इसके ऊपर कॉस्ट उठाने वाली है, पूरा खर्चा करने वाली है इस स्कीम के अंडर में 2 महीने तक। नाउ अब यहाँ पर बात ये उठती है कि कितने लोगों को फायदा मिलेगा। इसमें बताया गया 80 करोड़ लोगों को यहाँ पर बेनिफिट मिलने वाला है। 80 करोड़ वो लोग जो कि एनएफएसए के अंडर में आते हैं, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंडर में। इसके अंदर भी 2 कैटेगरीज आती हैं। एक कैटेगरी आती है अंत्योदय अन्न योजना वाली, दूसरी आती है प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स वाली। ठीक है, तो यहाँ पर होगा क्या, दोनों ही कैटेगरीज में मिलाकर 80 करोड़ बेनिफिशियरीज को जो है ये 5 किलो आप कह सकते हो गेहूं चावल प्रोवाइड करवाया जाएगा पर पर्सन। ठीक है, हर एक व्यक्ति को 5 किलो राइस वीट प्रोवाइड करवाया जाएगा हर महीने।
ठीक है, तो ये दो महीने के लिए हम लोग इस स्कीम को लागू करने वाले हैं, इसके बारे में बताया गया है। तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो मैं आपको स्कीम के बारे में समझा देता हूं। तो आपको नाम से याद रखना है, गरीब कल्याण अन्न योजना। गरीब का कल्याण करने के लिए अन्न यहाँ पर दे रहे हैं ताकि उनको एक हेल्प मिल सके और थोड़ा बहुत उनको खाना मिल सके। ओके, नाउ आते हैं आर्टिकल नंबर सेकंड की तरफ। एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आज के टाइम का। हुआ क्या है, इंडिया और यूके के बीच में, मतलब कि यूनाइटेड किंगडम के बीच में हुई है एक वर्चुअल समिट। देखो मैं आपको बता दूं कि जो ये वर्चुअल समिट है ये क्या होती है, जो एक तरीके से फिजिकल नहीं होती, ठीक है, मतलब कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू यहाँ पे समिट करवाई जाती है, बातचीत की जाती है। जैसे कि आप देख पाओगे ये इस समिट की पिक्चर है, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, इधर हमारे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर आ गए नरेंद्र मोदी जी। तो दोनों के बीच में डिस्कशन किया गया, क्या क्या डिस्कशन किया गया आगे हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख पाओगे तो ये एक वर्चुअल समिट था। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा वर्चुअल समिट का मतलब। ये आर्टिकल Indian Express से लिया गया है, Modi Johnson virtual summit. India UK ने मिलकर अपना रोड मैप तैयार कर लिया है साल 2030 तक का कि किस तरीके से दोनों कंट्रीज मिलकर अपने कोऑपरेशन को और ज्यादा बढ़ा सकती हैं, आपस में दोनों मिलकर और ज्यादा अच्छी तरीके से वर्क कर सकती हैं। तो ये रोड मैप है 2030 के लिए, इसको अडॉप्ट किया गया है। अगर हम लोग बात करें तो कॉम्प्रहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की तरफ यहाँ पे ये दोनों ही कंट्रीज मिलकर काम करेंगी और किस किस एरियाज में, जैसे पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट होगा दोनों कंट्रीज के बीच में, व्यापार को लेकर काम करेंगी, इकोनॉमी के सेक्टर में काम करेंगे, साथ में मिलकर डिफेंस या फिर सिक्योरिटी के एक मामले में काम करेंगे, क्लाइमेट एक्शन, हेल्थ हो गया, इन सभी सेक्टर में दोनों कंट्रीज आपस में पार्टनरशिप करके वर्क करने वाली हैं। उसके बाद दूसरा क्या डिस्कशन किया गया, दूसरे पॉइंट में बात करी गई इनहेंस्ड ट्रेड पार्टनरशिप। जो व्यापार है दोनों कंट्रीज मिलकर कोशिश ये करेंगी जो बायलैटरल ट्रेड है दोनों कंट्री के बीच का जो व्यापार है वो और ज्यादा ग्रो हो। ओके, जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है उसके ऊपर ये काम करेंगे, ठीक है, एक तरीके से जो ट्रेड है उसको फ्रीली यहाँ पर यूज किया जा सके उसके बारे में यहाँ पर ये दोनों ही कंट्रीज मिलकर वर्क करने वाली हैं। तो आपको ध्यान देना है व्यापार के मामले में भी दोनों कंट्रीज वर्क करेंगी। उसके बाद एक एरिया और आ जाता है, वो है ग्लोबल इनोवेशन पार्टनरशिप। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है जो नए नए आविष्कार होते हैं उसके सेक्टर में भी ये दोनों ही कंट्रीज मिलकर वर्क करने वाली हैं। एंड then उसके बाद आता है comprehensive partnership on migration and mobility. मतलब कि इसमें क्या होगा कि जो दोनों कंट्रीज हैं, दोनों कंट्रीज के बीच में जो स्टूडेंट्स हो गए या फिर प्रोफेशनल्स हो गए वो आराम से आ जा सकते हैं। जो वीजा वगैरह में दिक्कतें आती थी देने लेने में, वो वीजा इशू के अंदर दिक्कतें काफी कम हो जाएंगी और बहुत ही इजीली जो है स्टूडेंट्स, प्रोफेशनल्स ये सब ट्रैवल कर सकेंगे इन दोनों कंट्रीज के बीच में। इंडियन स्टूडेंट्स को जाना है यूके, इजीली जा सकेंगे। तो ऐसा यहाँ पे डिसाइड किया गया है इस वर्चुअल समिट में। उसके बाद दोनों ही साइड से एक चीज और एग्री करी गई, वो क्या है, दोनों मिलकर कोऑपरेशन करेंगे। जो नई नई टेक्नोलॉजीज हैं उसके एरिया में डिजिटल हो गया, आईसीटी प्रोडक्ट्स हो गया या फिर सप्लाई चेन रेजिलियंस हो गया, तो इन सभी सेक्टर में दोनों कंट्रीज कोऑपरेट करके काम करने वाली हैं। एट द लास्ट यहाँ पे बात करी गई कि इन्होंने साथ में एक और चीज के ऊपर एग्रीमेंट किया, वो क्या है, डिफेंस और सिक्योरिटी टाइज, ये तो हमने देख लिया था। उसके बाद मैरीटाइम हो गया या फिर काउंटर टेररिज्म हो गया। देखो जो टेररिज्म है, आतंकवाद है, उससे काउंटर करने के लिए यहाँ पे काम करेंगी। साथ ही साथ जो साइबर स्पेस है, साइबर सिक्योरिटी है, उसके ऊपर दोनों कंट्रीज मिलकर काम करेंगी, ठीक है। तो इसके बारे में ये सारी बातें करी गई थी इस वर्चुअल समिट में। ओके, आई होप आप लोग को ये क्लियर हो गया। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे न्यूज के अंदर आ चुके हैं एशियाटिक लायन। हुआ क्या है, देखो एक रिपोर्ट आई है और वो एक सीसीएमबी लैब की रिपोर्ट है। उसके अंदर बताया गया कि आठ एशियाटिक लायंस हैं जो कि कोविड पॉजिटिव पाए गए और ये हैदराबाद में बिलोंग करते हैं। आप कह सकते हो जो ये लायंस हैं, इसमें बताया गया जो ये आठ एशियाटिक लायंस हैं ये कहाँ के हैं, नेहरू जूलॉजिकल पार्क के, और जो कि हैदराबाद के अंदर है। ये पॉजिटिव पाए गए हैं कोविड नाइनटीन, तो उसके बारे में ये न्यूज आ रही है। ओके, नाउ ये जो आर्टिकल है ये The Hindu से लिया गया है, आप लोग देख पाओगे eight Asiatic lions test positive for corona virus in Hyderabad zoo. अब ये जो रिपोर्ट है ये किसने जारी करी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे क्वेश्चन बन सकता है। वो करी है लेकॉन्स ने। लेकॉन्स की फुल फॉर्म है laboratory for the conservation of endangered species. देखो एंडेंजर्ड स्पीशीज मतलब कि ऐसी प्रजाति जानवरों की जो कि काफी खतरे में है, उनको अगर हमने नहीं बचाया तो आने वाले टाइम पे वो खत्म हो जाएंगी। तो ये आप देख पाओगे ये जो स्पीशीज है इनके लिए यहाँ पर ये लेबोरेटरी इनको प्रोटेक्ट करने के लिए काम करती है। ये कहाँ पर देखने को मिलेगी, हैदराबाद के अंदर आपको ये लैब देखने को मिलेगी। ये जो लैब है ये पार्ट है सीसीएमबी का, मतलब centre for cellular and molecular biology का ये पार्ट है। और जो ये कॉन्सेप्ट है ये लाया गया था लालजी सिंह जी के द्वारा। उसके बाद भारत की ये इकलौती रिसर्च आप कह सकते हो लैब है, मतलब कि जो ये लैब है ये रिसर्च करती है। रिसर्च के अलावा प्लस इसका दूसरा काम ये भी है, जो भी एंडेंजर्ड स्पीशीज हैं, जो खतरे में प्रजातियां हैं, उनको प्रोटेक्ट करने का काम भी करती है। तो इकलौती ऐसी यहाँ पे लैब है जो कि दोनों ही वर्क करती है। उसके बाद इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1998 में, आपको ध्यान रखना है। मदद ली गई थी सेंट्रल जू अथॉरिटी की और साथ ही साथ गवर्नमेंट ऑफ आंध्र प्रदेश की मदद से हमने इस पूरे इंस्टीट्यूट को एस्टेब्लिश किया। उसके बाद हमने पूरे नेशन के लिए इसको वर्क करने के लिए छोड़ा। कब? साल 2007 में। 2007 में जो है ये पूरे हमने नेशन के लिए इस लैब को डेडिकेट कर दिया, ठीक है, president of India APJ Abdul Kalam के टाइम के, ठीक है, अब्दुल कलाम जी के टाइम पर। उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। देखो यहाँ पर बात करी गई है 5G टेक्नोलॉजी के बारे में। तो जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन है, इन्होंने टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स जैसे कि एयरटेल हो गया, जियो हो गया, एमटीएनएल हो गया, वोडाफोन आइडिया हो गया, इन सबसे बोला कि आप लोग 5G trials conduct करो, ठीक है, 5G technology के ऊपर काम करो, हम लोग अपनी खुद की डेवलप करना चाहते हैं, ठीक है। तो ऐसा यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया। तो आप यहाँ पर देख सकते हो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने अप्रूव करी, परमिशन दी टीएसपीस को कि आप लोग जो है 5G technology का ट्रायल्स वगैरह कंडक्ट करो ताकि हम लोग इसको जल्दी से डेवलप कर पाएं। ये आर्टिकल इंडिया टुडे का है, आप लोग देख पा रहे होंगे सेम चीज बार बार यहाँ पे बताई गई है। जो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर है जिनको परमिशन दी गई है वो कौन कौन से हैं, जैसे कि एयरटेल, जियो हो गया, वोडाफोन आइडिया, एमटीएनएल, जैसा मैंने आप लोगों को बताया। नाउ ये जो टाइम पीरियड है, छह महीने का टाइम पीरियड दिया आपको, छह महीने में ट्रायल्स वगैरह कंडक्ट करने हैं। और जो है इसमें क्या होगा, जो ये ट्रायल्स वगैरह ये रूरल एरियाज में तो कंडक्ट करे जाएंगे, साथ ही साथ अर्बन एरियाज में भी कंडक्ट करे जाएंगे और साथ ही साथ सेमी अर्बन एरियाज में भी, ठीक है। गांव हो, शहर हो या फिर इन दोनों के बीच का जो एरिया आता है वो हो, सभी जगह पर ये ट्रायल्स कंडक्ट करवाए जाएंगे। जैसे ही हमारा ये सक्सेसफुल काम होता है उसके बाद ये जो टेक्नोलॉजी है ये हम सभी एरियाज में ये टेक्नोलॉजी भी प्रोवाइड करवा देंगे। ओके, ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम लोग जल्द से जल्द इस 5G technology को लेकर आएं, उसके बाद फोन्स, डिवाइसेस वगैरह को भी डेवलप करें ताकि हम लोग इस सेक्टर के अंदर काफी हद तक ग्रो हो जाएं, क्योंकि चाइना वगैरह ये निकल चुके हैं आगे इस टेक्नोलॉजी के मामले में। नाउ जो ये 5G technology है ये काफी हेल्पफुल रहने वाली है। ऑब्वियस सी बात है, 2G से 3G पे आए, 3G से 4G पर आए तो कुछ ना कुछ चीजें इंप्रूव हुई हैं। नाउ 5G पे भी बहुत चीजें इंप्रूव होंगी, जैसा डेटा डाउनलोड रेट्स हो गया, आपके 4G से 10 गुना बेहतर जो है ये 5G चलने वाला है, स्पीड वगैरह सब कुछ बहुत ही बेहतरीन तरीके से मिलने वाली है। नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पर बात करी गई है मोरहन योगा मैट। जब आप योगा करते हैं तो योगा करने के लिए एक मैट चाहिए होती है, ठीक है। तो अभी तो इस तरीके की मैट यूज होती है, लेकिन अब यहाँ पर छह लड़कियों के द्वारा, जो कि आप कह सकते हो कहाँ से बिलोंग करते हैं, मैं अभी अभी आपको आगे बताऊंगा, तो उन लड़कियों ने मिलकर एक योगा मैट बना लिया है। और ये जो ये योगा मैट है, इस आप कह सकते हो इसके पीछे इतना बढ़िया दिमाग लगाया गया है कि कुछ पूछो मत। यहाँ पे देखो पाओगे जो ये मैट है ये है एक बायोडिग्रेडेबल मैट। ओके, इसके बारे में ध्यान रखना। एक सेकेंड, पेन कहाँ गया? हाँ ये मिल गया। बायोडिग्रेडेबल मैट है एक तरह एक तरीके से, मतलब कि इससे एनवायरनमेंट वगैरह पे नुकसान नहीं पहुंचेगा। खराब हो गई आपकी मैट, फेंक दो, बैक्टीरिया वगैरह उसे खा के खत्म कर देंगे, ठीक है। बैक्टीरिया फंजाई उसको पूरी तरह से डिकम्पोज कर देंगे, एक तरीके से हम, हम ये कह सकते हैं। नाउ जो ये योगा मैट है इसको डेवलप करा गया है वाटर हेसिंथ के द्वारा। एक प्लांट है, आप लोग देख पाओगे ये वाला प्लांट, इससे इस तरीके से ये मैट बनाई गई है। ओके, किसके द्वारा बनाई गई है? छह लड़कियां हैं जिन्होंने ये दिमाग लगाया, जो कि फिशिंग कम्युनिटी से बिलोंग करती हैं, आसाम से ये बिलोंग करती हैं। अब देखो ना, ये जो वाटर प्लांट है ना, ये एक परेशानी बन चुका था, मतलब बहुत ज्यादा मात्रा में ये ग्रो हो रहा था, तो इसका एक फायदा निकाल लिया, इससे हमने पैसा जनरेट कर लिया। तो आप देख सकते हो क्या दिमाग लगाया इन्होंने। तो ये जो बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा था, इसकी ग्रोथ बहुत ज्यादा हो रही थी, तो इसका दिमाग लगा के इसको मैट में तब्दील कर दिया है। आप देख पाओगे आर्टिकल डीडी न्यूज का है, ये यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये सोर्स लग जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है।
नाउ कुछ इस तरीके से मैट आप लोगों को देखने को मिलेगा, मैट की बुनाई वगैरह इस तरीके से होती है। नाउ जो ये मैट है इसको मूरहन मैट योगा मैट बोला जाता है, तो आपसे पूछा जा सकता है ये हाल ही में जो मूरहन योगा मैट है इसके बारे में। और यहाँ पे देखो ये जो मैट है ये जल्दी आपको वर्ल्ड मार्केट में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि एक बहुत ही यूनिक प्रोडक्ट है, किसने बनाया है मैंने आपको बता दिया। नाउ जो ये लड़कियां हैं ये बिलोंग करती हैं गुवाहाटी सिटी से। गुवाहाटी सिटी में एक झील है जिसका नाम है डीपोर बील, तो इस झील के पास ये रहती हैं और ये जो झील है इसको रामसर साइट डिक्लेयर किया गया है, तो आपको ध्यान रखना है। तो रामसर साइट में इंडिया की बहुत सारी साइट्स हैं जिसके अंदर ये भी इंक्लूड हो जाती है। और जो ये लेक है, एक तरीके से जो ये झील है, ये नौ गांव का लिवलीहुड है, मतलब नौ गांव के जो लोग हैं वो इसी झील के थ्रू कमाते हैं, खाते हैं, ठीक है। लेकिन हो क्या रहा था, एक परेशानी हो रही थी कि जो ये वाटर हेसिंथ है, जो ये प्लांट अभी मैंने आपको दिखाया था, वो एक्सेसिव ग्रोथ में जा रहे थे, मतलब कि बहुत ज्यादा मात्रा में उनकी ग्रोथ हो रही थी। नाउ किया क्या, अब उन एक्सेसिव ग्रोथ को डेवलप कर दिया वेल्थ के अंदर, मैट बना दी, मैट बना के बेच दो, उससे थोड़ा सा वेल्थ जनरेट हो जाएगा। ओके, नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे बात करी गई है विनकॉव 19 के बारे में। देखो जो centre for cellular and molecular biology है, इसने यहाँ पे डेवलप कर लिया है एक पहला स्पेसिफिक ड्रग, ठीक है, ड्रग की बात हो रही है यहाँ पर कोविड 19 के लिए, कोविड 19 को ट्रीट करने के लिए एक ड्रग बना लिया गया है। नाउ देखो यहाँ पे आज के टाइम पर जब हम लोग लड़ रहे हैं कोविड से, लगातार हमारे यहाँ वैक्सीनेशन वगैरह जारी है, तो उस बीच में यहाँ पर एक स्टेप उठाया गया है। नाउ जो ये ड्रग है ना, इसके अंदर आपको थेराप्यूटिक एंटीबॉडीज देखने को मिल जाएंगी। ये एंटीबॉडीज कैसे ली गई हैं मैं आपको आगे बताऊंगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आर्टिकल ऑल इंडिया रेडियो से लिया गया है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है यूपीएससी के लिए, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। नाउ जो डीसीजीआई है, drug controller general of India, इन्होंने अप्रूवल दिया ह्यूमन ट्रायल्स के लिए, मतलब कि देखो अभी यहाँ पर अप्रूव कर दिया गया है कि आप ह्यूमन ट्रायल्स कंडक्ट करो, फेज वन फेज टू ट्रायल करो इस ड्रग का। और ये जो ट्रायल है यह अगले सप्ताह हम लोग देख पाएंगे स्टार्ट हो जाएगा दिल्ली और राजस्थान के अंदर। और ये एक तरीके से डेवलप करा गया है सीसीएमबी के द्वारा, इसकी फुल फॉर्म क्या है मैंने भी आपको बताया। साथ ही साथ university of Hyderabad, bio product limited, इन सब ने मिलकर इस ड्रग को डेवलप किया है। और कैसे डेवलप किया है, देखो इसके अंदर जो एंटीबॉडी है ना वो हॉर्स से ली गई है, घोड़ा, घोड़े से ये एंटीबॉडीज ली गई है। पहले क्या करा, जो हॉर्स है इसके अंदर इनएक्टिवेट कोरोना वायरस डाला गया, मतलब कोरोना वायरस, इसको कोरोना वायरस से इन्फेक्ट किया गया, लेकिन जो कि इनएक्टिवेट कोरोना वायरस है, जिससे कि इस घोड़े को कोई नुकसान नहीं होगा। अब इसके अंदर डाला गया तो घोड़े की बॉडी ने एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करी, ठीक है, कोविड से लड़ने के लिए। ना उसी एंटीबॉडीज से यहाँ पर ये ड्रग को बनाया गया है, तो उसके बारे में यहाँ पर एक इंफॉर्मेशन दी गई है। ओके, नाउ यहाँ पे अब जो ये ड्रग है इसको हम लोग इस्तेमाल करने में ला सकते हैं कब, जब एक तरीके से फेज वन और जो फेज टू ट्रायल है वो सक्सेसफुली डिक्लेयर हो जाएंगे, उसके बाद हम लोग इसका यूज कर सकते हैं। और ये पहली स्पेसिफिक ड्रग बन जाएगा कोविड को ट्रीट करने के लिए। जैसे ही शुरुआत में कोविड अगर होता है आप लोगों को मालूम चलता है, तो उसी टाइम पर आप लोग को ये कंज्यूम करना पड़ेगा। उसके बारे में यहाँ पर एक छोटा सा स्टेटमेंट दिया गया है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगेन एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ पे बात करी गई है production linked incentive scheme IT hardware के लिए। अब यहाँ पर देखो हुआ क्या है, लगभग 19 कंपनी है जिन्होंने एप्लीकेशन फाइल करी है कि ये लोग इस स्कीम में काम करेंगे। देखो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम क्या होती है, इसमें होता क्या है, सरकार आपको पैसा प्रोवाइड करवाएगी, आपको एक तरीके से सपोर्ट करेगी, फाइनेंशियल असिस्टेंस देगी अगर आप लोग प्रोडक्शन करोगे तो। यहाँ पे basically laptop, tablet, super computer, इन सब की बात हो रही है। तो ये सब चीजें बनाई जाएंगी, इसके बदले में सरकार प्रोडक्शन करने के बदले में कुछ इंसेंटिव देगी, तो उसको हम लोग बोलते हैं प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। ये आर्टिकल आप देख पाओगे the Hindu based business line का आर्टिकल है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स हो जाता है हमारे यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम इकोनॉमी के सेक्टर में बात करें तो। तो कंपनीज कौन कौन सी हो गई, जैसे कि डेल कंपनी हो गई लैपटॉप की, आपको मालूम होगा, फॉक्सकॉन हो गया, साथ ही साथ सत्रह अदर कंपनीज है। मैंने बताया था ना टोटल उन्नीस कंपनीज है, तो सत्रह ये, अट्ठारह और एक उन्नीस, तो उन्नीस कंपनीज है जिन्होंने अप्लाई किया है इस स्कीम के लिए। मतलब कि इस स्कीम में इनको कुछ पैसा मिले, कुछ असिस्टेंस मिले, ठीक है, जिससे कि यहाँ पर प्रोडक्शन ये लोग बढ़ा सकें। नाउ जो ये प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है, इसको कब लाया गया? अभी इसी साल तीन तारीख तीसरे महीने में लाया गया था। नाउ यहाँ पे कैसे कैसे इसका इंसेंटिव वो बताया गया, इंसेंटिव ग्रो किया जाएगा। साथ ही साथ जो भी एलिजिबल कंपनीज होंगी, जो भी यहाँ पर इसके अंडर में आएंगी, ठीक है, जो भी अप्लाई करेंगी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के लिए, उनको चार साल के लिए आप कह सकते हो ये स्कीम वर्क करने वाली है चार साल के लिए। और वो कौन कौन से चार साल हैं, दो हज़ार इक्कीस बाईस से लेकर दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक ये स्कीम वर्क करेगी। टारगेट क्या होगा? टारगेट ये होगा जो लैपटॉप है, टैबलेट है या फिर पर्सनल कंप्यूटर है, इन सबको बनाया जाएगा, इन सब के लिए प्रोडक्शन किया जाएगा। नाउ देखो इसमें होगा क्या, अब यहाँ पे सरकार क्या कर रही है, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम जारी कर रही है। अब जो कंपनी है वो ये सारी चीजें बनाएगी, इसके बदले में इन्हें इंसेंटिव मिलेगा। इससे जो हमारा डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो ग्रो होगा। हम लोग अपनी कंट्री के अंदर काफी तेजी से इन चीजों को मैन्युफैक्चर कर पाएंगे और उसको देखते देखते क्या होगा, हमारी कंट्री के अंदर इन्वेस्टमेंट बढ़ने लगेगा। इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा तो हमारी कंपनी भी आप कह सकते हो इकोनॉमी, इकोनॉमी भी काफी हद तक ग्रो होती हुई नजर आएगी। तो एक तरीके से इस छोटी सी स्कीम से बहुत सारे फायदा देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ये जो चीजें हैं ये आप लोग रीड कर सकते हो, ये थोड़ा बहुत बताया गया है किस किस तरीके से जो है पैसा लगाया जाएगा। मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूँ। यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे लास्ट वाला पॉइंट आप देख पाओगे, जो ये स्कीम है या एडिशनल इन्वेस्टमेंट आप कह सकते हो लेकर आएगी इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग के अंदर, यानी इन्वेस्टमेंट जो है ग्रो होता हुआ हम लोग को नजर आएगा, जिससे कि इकोनॉमी के ऊपर भी कहीं ना कहीं इफेक्ट पड़ेगा। साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है, इसके अंदर बताया गया जो ये स्कीम है ये जनरेट करेगी लगभग 37,500 डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, मतलब जो रोजगार है वो बढ़ाया जाएगा। 37,500 तक यहाँ पे रोजगार आप कह सकते हो अपॉर्चुनिटीज बढ़ेंगी, इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट ग्रो होगा। तो एक तरीके से जब कंपनीज लग रही है, कंपनी को अब काम ज्यादा करना है, मैन्युफैक्चरिंग ज्यादा करनी है, लोगों की ज्यादा जरूरत होगी, रोजगार भी बढ़ेगा। तो यहाँ पे इससे ये बेनिफिट होता हुआ नजर आएगा।
नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आज का लास्ट आर्टिकल बात करता है यूसीओ बेस्ड बायोडीजल के बारे में। यूसीओ मतलब यूज्ड कुकिंग ऑयल, ऐसा ऑयल जिसको हमने यूज कर लिया है, कुछ भी हमने बना लिया खाने के लिए, अब जो ये तेल है ना, इससे हम लोग बायोडीजल क्रिएट कर सकते हैं और उस बायोडीजल के बहुत फायदे हैं। मैं आपको आगे बताऊंगा बायोडीजल के बारे में क्या होता है। तो जो Union Minister of Petroleum and Natural Gas है, इन्होंने पहली सप्लाई कर दी है यूको बेस्ड बायोडीजल की। तो यूको क्या है? यूज्ड कुकिंग ऑयल, जिसके ऊपर यहाँ पर हम लोग बायोडीजल बना सकते हैं। ये आर्टिकल आप देख पाओगे, again the Hindu based business line article है, तो ये The Hindu का ही है, बिजनेस लाइन का आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखो यहाँ पे जो भी इंडियन ऑयल कंपनीज है, इन्होंने सप्लाई करना चालू कर दिया है बायोडीजल को, जो कि बनाया गया है किससे? यूज्ड कुकिंग ऑयल से। ओके, नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे जो यूज्ड कुकिंग ऑयल है इसके बारे में बताया गया है, वही चीजें बार बार एक्सपेंड करी गई हैं। अब आते हैं इंपॉर्टेंट चीज के ऊपर। देखो ये जो बायोडीजल है ये क्या होता है? बायोडीजल एक ऑल्टरनेटिव फ्यूल है किसका? फॉसिल डीजल का। जो डीजल होता है आपको मालूम होगा, डीजल का ऑल्टरनेटिव, मतलब आप डीजल इस्तेमाल नहीं कर रहे हो तो कोई बात नहीं, उसके बदले आप लोग ये बायोडीजल का इस्तेमाल कर सकते हो। और बायोडीजल कैसे बनता है अभी हम लोगों ने देखा है, इसमें यूज्ड कुकिंग ऑयल इस्तेमाल होता है, ठीक है। जो भी आप कुकिंग ऑयल आपने जो भी आ, कह सकते हो, जो भी कुछ भी बना लिया उसके बाद जो तेल है वो बेकार हो गया है, फेंकोगे, उससे अच्छा हम लोग बायोडीजल बना सकते हैं। नाउ ये भी बोला गया, देखो यूज कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल करके हम लोग इसको बना सकते हैं, साथ ही साथ वेजिटेबल ऑयल का, एनिमल फैट्स का, टेलो का इस्तेमाल करके भी हम लोग बायोडीजल को जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद क्या फायदा होगा बायोडीजल का? बायोडीजल एक कार्बन न्यूट्रलिटी की तरह वर्क करता है, मतलब कि जो कार्बन है उसका एमिशन नहीं देखने को मिलता, कार्बन एमिट नहीं करता है, पोल्यूशन नहीं क्रिएट करता। तो काफी अच्छी बात है। जो हमारा वैसा नॉर्मली डीजल है उसे आप लोग व्हीकल के अंदर डालोगे तो वो कार्बन को एमिट करेगा, उससे पोल्यूशन भी काफी हद तक बढ़ता हुआ नजर आएगा। लेकिन जो ये बायोडीजल है इससे पोल्यूशन क्रिएट नहीं होगा, तो ये काफी अच्छी बात है ना। इसके बारे में एक सबसे बड़ा फायदा ये भी है। उसके साथ साथ बोला गया बायोडीजल एक बायोडिग्रेडेबल है, ठीक है, मतलब कि बैक्टीरिया फंजाई मिलकर इसको डिकम्पोज कर देते हैं और कंप्लीटली नॉन टॉक्सिक है, हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी कोई खतरा नहीं है ये, तो काफी बेहतर ये ऑप्शन बन जाता है, ठीक है। तो उसके बारे में बताया गया है, तो आपको पता होना चाहिए बायोडीजल कैसे प्रोड्यूस हो जाता है, वेस्ट कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल करके भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने वीडियो लेक्चर को समाप्त। आई होप आप लोगों को सभी आर्टिकल डिटेल में क्लियर हो गए होंगे और मुझे लगता है कि आपने नोट्स भी बनाए होंगे जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। देखो जो पीडीएफ वगैरह है वो आप लोग को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Study Glows का टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, वहां से आप लोग ले सकते हो। और Instagram पर जरूर मुझे फॉलो करना, दीपक यादव Education टाइप करना Instagram पर और जाकर वहां पर फॉलो करके अपनी क्वेरीज पूछना। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए थैंक यू, आज के लिए bye bye, have a nice day.